Hi friends, doctor Irshad Khanam स्वागत करती हूँ आपका मेरी चैनल iLawTalks पर। आज हम औद्योगिक विवाद अधिनियम में समझौता बोर्ड को पढ़ेंगे। समझौता बोर्ड धारा पाँच के अंतर्गत दिया गया है। ये समझौता बोर्ड वह बोर्ड होता है जो कि औद्योगिक विवादों में समझौता करवाता है। और ये जो टॉपिक है ये NET, SET, LLB, LLB five years course और अन्य कंपटीशन एग्ज़ाम में उपयोगी विषय है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो एक बेल आइकन दिया गया है आप उसको क्लिक कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। अब हम बात करते हैं समझौता बोर्ड की। समझौता बोर्ड धारा पाँच में हमें उसके बारे में बताया गया है। समझौता बोर्ड का गठन करने का जो पूर्ण अधिकार है वह समुचित सरकार को ही है, जो उसकी घोषणा शासकीय राजपत्र में करता है और समझौता बोर्ड का गठन करता है। समझौता बोर्ड के जो सदस्य होते हैं वो हमेशा विषम संख्या में ही होते हैं, जैसे तीन या पाँच। वो विषम संख्या में होंगे, सम संख्या में नहीं होते हैं। नियोजक तथा कर्मकारों को अपने प्रतिनिधियों के चयन की पूर्ण स्वतंत्रता होती है। वो अपनी इच्छा के अनुसार एक या दो सदस्यों को बोर्ड की सदस्यता के लिए भेज सकते हैं, लेकिन हमेशा जो सदस्य संख्या होगी वो विषम संख्या होगी, सम संख्या नहीं होगी। मतलब दो, चार, छः, आठ ऐसी संख्या में सदस्य नहीं होंगे, तीन, पाँच इस संख्या में विषम संख्या में सदस्य होंगे। अब हम समझौता बोर्ड का गठन तो हो गया, अब समझौता बोर्ड की बैठकों की चर्चा करते हैं। समझौता बोर्ड की बैठक जो है वो आवश्यकता अनुसार समय समय पर होगी, जैसी आवश्यकता पड़ेगी वैसे उसकी बैठक हो जाएगी, कोई समय अवधि इसमें फिक्स नहीं है। बैठक होते कोरम का पूरा होना अत्यंत आवश्यक है। यदि पाँच सदस्यीय बोर्ड बना है तो तीन सदस्य, और अगर तीन सदस्यीय बोर्ड बना हो तो दो सदस्यों से कोरम पूरा हो जाएगा। अगर किसी कारणवश अध्यक्ष वहाँ पर उपस्थित नहीं है तो अध्यक्ष के बिना भी बैठक संभव हो सकती है। किंतु अगर समुचित सरकार द्वारा बोर्ड को ये सूचना दे दे कि उसके अध्यक्ष या किसी सदस्य की सेवाएँ प्राप्त नहीं हो सकी है तो बोर्ड कोई कार्य नहीं करेगा जब तक कि नया अध्यक्ष या सदस्य नियुक्त नहीं हो जाता। मतलब अध्यक्ष के बिना भी बैठक हो सकती है, लेकिन समुचित सरकार, क्योंकि इसका गठन समुचित सरकार कर रही है, तो समुचित सरकार अगर समझौता बोर्ड को ये कहे, ये सूचना दे कि अभी हमने अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं की है या किसी एक सदस्य की नियुक्ति नहीं की है, तो समझौता बोर्ड जो है वो अपनी बैठक को रोक देगा, उस बैठक को नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसका कोरम का पूरा होना आवश्यक है। अगर उसका कोरम पूरा नहीं होता है तो वो अपनी बैठकों को रोक सकता है। अब हम बात करते हैं समझौता बोर्ड के कार्यों के बारे में। समझौता बोर्ड का गठन हो गया, समझौता बोर्ड की बैठक भी हो गई। अब हमें ये देखना है कि समझौता बोर्ड क्या कार्य करता है। धारा तेरह में बोर्ड के कार्यों का उल्लेख किया गया है। बोर्ड के कार्य जो हैं, इसका जो नेचर है, इसकी जो प्रकृति है, वो न्यायिक नहीं होती है। मतलब जैसे न्यायालय में कोई डिसीजन देते हैं ना, वैसे इसका समझौता बोर्ड जो फैसला देती है, जो समझौता कराती है, वो उसका जो नेचर होता है वो जुडिशियली नेचर नहीं होता है। कोई भी समुचित सरकार द्वारा किसी विवाद को निर्दिष्ट करने पर अपना कार्य प्रारंभ कर देगा और विवाद के सारे तत्वों की अविलंब जाँच करेगा, उसका समाधान जितनी जल्दी हो सकेगा खोजने का प्रयास करेगा, दोनों पक्षों के हितों को ध्यान में रखेगा और सभी उपायों का प्रबंध करेगा। किसी विवाद में बोर्ड समझौता करवाएगी। यदि समझौता हो जाता है तो उसका प्रतिवेदन पर दोनों पक्षकारों द्वारा हस्ताक्षर करवाएगी, समझौता ज्ञापन उसमें संलग्न करेगी और समुचित सरकार को प्रेषित करेगी। किसी वजह से अगर दोनों पक्षकारों के बीच में समझौता नहीं होता है तो वो किन कारणों से उनका समझौता नहीं करवा पाया है समझौता बोर्ड, वह उन कारणों का स्पष्ट उल्लेख करेगा और उल्लेख करते हुए अपने प्रतिवेदन का विवरण प्रस्तुत करेगा। प्रतिवेदन जो उसको प्रस्तुत करना है, मतलब सरकार के पास जो उसको प्रतिवेदन भेजना है या समझौता पत्र को प्रेषित करना है, तो उसकी एक निश्चित समय अवधि निश्चित कर दी गई है, निर्धारित कर दी गई है, वह साठ दिन का होगा। किसी कारण से अगर साठ दिन से अधिक समय अवधि हेतु दोनों पक्षों की लिखित और हस्ताक्षरित सहमति आवश्यक होती है। अगर कोई ऐसी रीज़न हो जाता है कि साठ दिन के भीतर आप प्रतिवेदन को प्रस्तुत नहीं कर पाए हैं तो अगर आप लेट प्रतिवेदन को प्रस्तुत कर रहे हैं तो दोनों पक्षों की लिखित और हस्ताक्षरित सहमति आवश्यक होगी कि क्यों प्रतिवेदन लेट हुआ है। तो इस प्रकार हमने बोर्ड के कार्य को देखा है। अगर आप कंपटीशन एग्ज़ाम की बात करें तो इसमें जो समय अवधियाँ दी गई हैं और वो आवश्यक रूप से याद कर लेना, क्योंकि अधिकतर तो प्रतिवेदन कब पेश किया जा सकता है यह पूछ लेते हैं, यह समझौता बोर्ड में कितने मेंबर होते हैं यह पूछ लिया जाता है। आप समझौता बोर्ड में अगर निजी समझौते से विवाद का समाप्त होना, जिन लोगों के दो लोगों के बीच में विवाद उत्पन्न है, अगर वो अपना विवाद निजी तौर पर, निजी तौर पर अगर वो समझौता कर लेते हैं तो क्या उनका विवाद समाप्त हो जाएगा? क्या समझौता बोर्ड को उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता है? क्या उनका समझौता हो गया? क्या हम ये मान लें कि उन दोनों के बीच में अपना आपस में विवाद ख़त्म हो गया है? तो इस बात का जवाब हमें मिला था पूना मजदूर सभा बनाम जी के धुतिया के केस में। इस केस में न्यायालय ने कहा था कि उद्योग विभाग में निजी समझौता मान्यता नहीं रखता है। निजी तौर पर अगर आपने कोई कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है तो उसका कोई मायने नहीं है, परंतु यस उनके द्वारा संविदात्मक अधिकार और कर्तव्य उत्पन्न हो सकते हैं। अगर निजी समझौता हो गया है तो वो लीगल रूप से समझौते वाली मान्यता तो नहीं रखता है, लेकिन अगर आपने कोई संविदात्मक अधिकार और कर्तव्य है वो उससे उत्पन्न हो जाते हैं। तो इस प्रकार आज हमने देखा समझौता बोर्ड। समझौता बोर्ड का गठन कौन करता है? समुचित सरकार करती है। विषम संख्या में सदस्य होते हैं, उसकी बैठकें होती हैं। तो इस प्रकार हमने समझौता बोर्ड के कार्य, गठन, बैठकें और सारी चीज़ों को पढ़ा है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स लिखिए। धन्यवाद, शुक्रिया।